इसकंद माता की पूजा से मिलेगी सुख शांती नवरात्रे के पांचवे दिन इसकंद माता की पूजा की जाती है मा इसकंद माता के आराधना करने वाले भक्तों को सुख शांती एम शुबता की प्राप्ती होती है देवासुर संग्राम के सेनापती भगवान इसकंद की माता होने कारण मा दुरुगा की पांचवे सुरूप को इसकंद माता के नाम से जाना जाता है इसकंद माता हमें शिखाती है कि जीवन स्वयम ही अच्छे बुरे के बीच एक देवासुर्थ संग्राम है हम स्वयम अपने सेनापती हैं हमें सेनी संचालन की शक्ति मिलती रहे इसलिए इसकंद माता की पुजा करनी चाहिए इस दिन सादक का मन विशुद्ध चक्र में अव पूजा के लिए सर्वत्तम है पंचमी तिथी यानि नवरात्रे के पांचवे दिन माता दुरुगा को केले का भोग लगाएं लगरीबों को केले का दान करें इससे आपके परिवार में सुक शान्ति रही और मा इसकंद माता की सब इच्छाओं को पूरा करें